दोस्तों, सबसे पहले तो मेरे तमाम दर्शकों को दीपावली की अनंत अनंत शुभकामनाएं। मैं उम्मीद करता हूं कि रोशनी का यह त्योहार आपके जीवन में, आपकी जिंदगी में, आपके परिवार के, आपके बच्चों के जीवन में खुशियां भर दे, रोशनी भर दे। ईश्वर से मेरी यही प्रार्थना है। Happy Diwali once again. कायदे से दोस्तों, मैं लगातार सोचता रहा कि क्या दिवाली के दिन मुझे कोई राजनीतिक शो करना चाहिए, मगर यह तस्वीर आपके लिए देखनी बहुत जरूरी है दोस्तों। पूरे स्क्रीन पर देखिए, Manish Sisodia रोते हुए अपनी पत्नी जो बहुत बीमार हैं, सीरियस हैं। कल दिल्ली की एक अदालत ने उन्हें छह घंटे का वक्त दिया, दस से लेके चार बजे तक, कि वो अपनी पत्नी से मिल सकें। Manish Sisodia यहां पर रो रहे हैं अपनी पत्नी को गले लगकर। सिर्फ Manish Sisodia नहीं, आज दिवाली के दिन कई लोग जो राजनीतिक हैं, गैर राजनीतिक हैं, पत्रकार हैं, आज जेल में बंद हैं। Manish Sisodia की तस्वीर हमने देखी जो हृदय विदारक है। आप में से कई लोग इस वक्त कमेंट सेक्शन में कहेंगे कि भाई भ्रष्टाचार का मामला था, तुम क्यों आंसू बहा रहे हो? मैं आंसू नहीं बहा रहा हूं, मैं आपके सामने मुद्दा रख रहा हूं, नंबर एक। मगर आज मैं Manish Sisodia की बात इसलिए कर रहा हूं दोस्तों कि मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कि अदालत ने किस कदर जिरह के दौरान यह साफ तौर पर कहा था कि Manish Sisodia के खिलाफ कोई सबूत नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि Manish Sisodia के खिलाफ जो ईडी का केस है वो दो मिनट अदालत में नहीं टिकेगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा था कि जो ईडी ने दावा किया था कि Manish Sisodia ने दो करोड़ बीस लाख रुपए की रिश्वत ली, वो भी गलत है। सौ करोड़ की रिश्वत की बात भी गलत है। और सबसे शॉकिंग बात, जिस बुनियाद पर सुप्रीम कोर्ट ने उनकी बेल की अर्जी को खारिज कर दिया था, यह कहकर कि शराब के विक्रेताओं को, शराब बेचने वालों को तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए का फायदा हुआ और इस आधार पर हम कह सकते हैं कि यह अपराध से की गई कमाई है, ये तीन सौ अड़तीस करोड़, और इसलिए हम इन्हें बेल नहीं देते। शॉकिंग बात यह है दोस्तों कि जांच एजेंसीज ने कुछ शराब के विक्रेताओं पर तो निशाना साधा, मगर ये जो तीन सौ अड़तीस करोड़ की कमाई है, ये तो इसका फायदा तो कई शराब की कंपनियों को हुआ होगा ना, या कई शराब बेचने वालों को हुआ होगा। उन पर तो कोई केस नहीं हुआ, उन पर तो कोई भी केस नहीं हुआ ना। जांच एजेंसीज ने उनकी जांच नहीं की। सबसे बड़ी बात, अगर एक पॉलिसी बदली जाती है और उससे अगर शराब बेचने वालों को फायदा होता है तो इसमें भ्रष्टाचार कहां है? क्योंकि सुप्रीम कोर्ट खुद कह रहा है कि हमारे पास कोई प्रमाण नहीं है कि Manish Sisodia को रिश्वत दी गई।
और फिर भी सुप्रीम कोर्ट ने उनकी बेल की अर्जी को खारिज कर दिया। फिर इस तस्वीर को देखिए जहां Manish Sisodia अपनी पत्नी से मिल रहे हैं, उनकी पत्नी जो बहुत बीमार हैं। मैं आपसे समझना चाहता हूं दोस्तों, इस तस्वीर के लिए जिम्मेदार कौन है? arvind kejriwal का बयान आपकी स्क्रीन पर। क्या कह रहे हैं arvind kejriwal? यह तस्वीर बेहद पीड़ादायी है। ऐसा शख्स जिसने देश के गरीब बच्चों को एक उम्मीद दी, क्या उसके साथ ऐसा अन्याय सही है? यह सवाल arvind kejriwal पूछ रहे हैं। और सवाल सिर्फ किसी Manish Sisodia का नहीं है, क्योंकि मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि जस्टिस मदन लोकुर ने खुद एक बयान में, जो कि सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जस्टिस हैं, उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने Manish Sisodia और विपक्ष के साथ नाइंसाफी की है। आप जानते हैं मदन लोकुर साहब ने क्या कहा है? मदन लोकुर साहब कहते हैं कि जांच एजेंसीज कुछ भी केस बना देते हैं, चार्जशीट भी नहीं पेश करते हैं, और जब चार्जशीट पेश भी करते हैं तो आधा अधूरा होता है, सप्लीमेंट्री चार्जशीट बाद में पेश की जाती है, दस्तावेज अधूरे होते हैं, मगर बावजूद इसके अदालत जांच एजेंसीज को कुछ नहीं कहती है। यानी कि जांच एजेंसीज पहले विपक्ष के नेताओं को जेल में डाल देती है, जेल में डाल देने के बाद वो सबूत जुटाती है, जो न्याय की प्रक्रिया के पूरी तरह से खिलाफ है दोस्तों। इसीलिए जब मैं ये तस्वीर देख रहा हूं जिसमें Manish Sisodia रो रहे हैं, इसके प्रति मेरे मन में सहानुभूति है। यह तस्वीर भारतीय न्याय व्यवस्था के ऊपर एक बहुत बड़ा सवाल या निशान है कि कोई सबूत नहीं है एक व्यक्ति के खिलाफ, मगर वो जेल में है। मगर ये इस देश की हकीकत हो गई है ना, दो दो साल तक लोगों को जेल में बंद करके रखा जाता है आतंकवाद की धाराओं में। क्यों? क्योंकि यूएपीए लगा दिया गया है। भीमा कोरेगांव मामले में कई लोग चार चार सालों से बंद हैं, उनके खिलाफ भी कोई सबूत मौजूद नहीं है दोस्तों, मगर फिर भी इस तरह की नाइंसाफी, इस तरह का अन्याय चल रहा है। संजय सिंह भी जेल में है और जब उन्हें अदालत में पेश कराया गया था तब उन्होंने एक बहुत शॉकिंग बात कही थी कि ये लोग arvind kejriwal पर एक बड़ा काम करने वाले हैं, और सिर्फ गिरफ्तारी नहीं, ये किस बड़ी कार्रवाई की वो बात कर रहे हैं? क्या arvind kejriwal को लेकर कुछ खतरा है जिसका जिक्र संजय सिंह यहां कह रहे हैं? सुनिए संजय सिंह यहां क्या कह रहे हैं दोस्तों।
रास्ता मत रोको, रास्ता मत रोको, रास्ता फिर वही बात है। रास्ता, रास्ता मत रोको भाई।
फंसाने की बहुत बड़ी साजिश है। सिर्फ गिरफ्तारी नहीं, केजरीवाल के साथ बड़ी घटना को अंजाम देने वाले हैं ये लोग।
आज ये सवाल पूछा जाएगा कि बगैर प्रमाण के जांच एजेंसीज आप पर कार्रवाई करती हैं, आपके पास कोई सबूत नहीं होता है, फिर भी आप कार्रवाई करते हैं।
और यह सब हो रहा है मौजूदा भारतीय जनता पार्टी के अंतर्गत। यह सब हो रहा है जब देश के प्रधानमंत्री श्रीमान नरेंद्र मोदी हैं, देश के गृह मंत्री श्रीमान अमित शाह हैं, और इस तरह से नाइंसाफी हो रही है। मैं बार-बार कह रहा हूं कि जो गड्ढा आप विपक्ष के लिए खोद रहे हैं, जो गड्ढा और जिस गड्ढे में जिसे खोद कर आप दफन कर रहे हैं अपने आलोचकों को, यकीन मानिए एक वक्त ऐसा आएगा जब आपको इन सवालों के जवाब देने पड़ेंगे। वो सवाल जो आज मुंह बाहे खड़े हैं, आपको नाइंसाफियों का जवाब देना पड़ेगा जो नाइंसाफियां इस वक्त बरपी जा रही हैं विपक्ष के नेताओं पर, सामाजिक कार्यकर्ताओं पर, स्टूडेंट एक्टिविस्ट पर, पत्रकारों पर। और सबसे शॉकिंग बात, आपके स्क्रीन पर chief justice of India D Y Chandrachud, जिनकी तारीफ में मैंने न जाने कितने कार्यक्रम किए हैं दोस्तों। मैं आज पूछना चाहता हूं chief justice of India D Y Chandrachud से कि क्या आप ऐसी नाइंसाफी होता हुआ देखते रहेंगे? क्या आप सुओ मोटो स्वतः संज्ञान लेकर कार्रवाई करेंगे? कब तक यह खामोशी बनी रहेगी, मैं समझना चाहता हूं। मैं आप ही से कहना चाहता हूं, आप ही के शब्दों को याद दिलाना चाहता हूं। जब अभिषेक मनु सिंघवी विपक्ष का नुमाइंदा बनके आप ही की अदालत में पहुंचे तो आपने क्या कहा था? आपने कहा था कि भाई जो जांच एजेंसीज दबिश डाल रही हैं विपक्ष पर, हम एक कार्रवाई का मशवरा नहीं दे सकते, मगर आप हमारे पास इंडिविजुअल केसेस लेकर आइए, व्यक्तिगत केसेस लेकर आइए, हम उस पर कार्रवाई करेंगे। ये आपके ही शब्द थे ना सर? क्या हुआ manish sisodia के साथ? अदालत लगातार कहती रही कि कोई सबूत नहीं है, फिर भी उनकी बेल रद्द कर दी गई। और अब अदालत भी यही कह रही है कि अगर छह महीने में जांच एजेंसीज ने कोई कार्रवाई नहीं की तो आप फिर बेल के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि जांच एजेंसीज को कोर्ट्स ने पूरी छूट दे रखी है कि आप जो मर्जी करें, आप जो मर्जी करें, आप आधी अधूरी चार्जशीट पेश करें, आप आधे अधूरे दस्तावेज पेश करें, आपके पास कोई प्रमाण नहीं है, आप कोई प्रमाण पेश नहीं कर पाए कि घूस दी गई, मगर अदालत कोई दबिश नहीं डाल रही, कोई अंकुश नहीं डाल रही। जिरह के दौरान जब बहस होती है उस दौरान सुप्रीम कोर्ट बहुत बड़ी बड़ी बातें करता है, मगर जब फैसला आता है तो उसके बिल्कुल उलट आता है। याद कीजिए सीक्रेट इलेक्टोरल बॉन्ड्स, गुप्त चुनावी चंदे को लेकर भी, क्योंकि उस बहस के दौरान chief justice of India D Y Chandrachud उसकी अदालत में हैं वो जज, चंद्रचूड़ साहब ने बड़ी बड़ी बातें की। अब देखना है फैसला क्या आता है, मुझे इंतजार होगा।
Manish Sisodia के साथ नाइंसाफी मैं इसलिए कह रहा हूं दोस्तों क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने खुद कहा है कि जांच एजेंसीज रिश्वत प्रूव नहीं कर पा रहे हैं, रिश्वत साबित नहीं कर पा रहे हैं। भाजपा का प्रचार तंत्र कुछ भी कहे, मगर इसी भाजपा को याद रहना चाहिए कि वक्त इन घटनाओं को भूलेगा नहीं। यही घटना है, जब आप सत्ता में नहीं रहेंगे, यही मिसालें इस्तेमाल की जाएंगी आपके और आपके नेताओं के खिलाफ। भ्रष्टाचार की बात करते हैं, नरेंद्र तोमर का बेटा वीडियो में कथित तौर पर पकड़ा जाता है रिश्वत की बात करते हुए, अपने घर की बात करते हुए, भाभी जी की बात करते हुए। इस वीडियो से कितना कुछ जांच करने की जरूरत है। कौन है भाभी जी, किसकी भाभी जी की बात हो रही है? नरेंद्र तोमर की पत्नी की या देवेंद्र तोमर की पत्नी की? कृष्णा मेनन मार्ग ये किसका घर है? क्योंकि तीन कृष्णा मेनन मार्ग पर तो नरेंद्र तोमर रहते हैं। खनन को लेकर यह उगाही की बात हो रही है। आप खुद जानते हैं कि 2014 से 2019 के बीच में नरेंद्र तोमर खनन मंत्री हुआ करते थे। क्या कोई जांच नरेंद्र तोमर के खिलाफ हुई है? अरे वो भूल जाइए, वो स्टिंग जो हम देख रहे हैं क्या वो सही है गलत है? क्या इस बात को लेकर जांच हुई? नहीं साहब, कोई जांच नहीं हुई। क्यों? सबसे बड़ी बात, प्रधानमंत्री के परम मित्र गौतम अडानी, इनको लेकर एक विदेशी अखबार यह खबर करता है कि किस तरह से 2013 से लेकर या 2014 से लेकर उनके जो शेयर के दामों को नकली ढंग से बढ़ाया गया, और इसमें एक सऊदी अरब नागरिक शामिल था और एक चाइनीज व्यक्ति शामिल था। सेबी ने इसकी 2014 में जांच की, क्लीन चिट दे दी, और सेबी के जो अध्यक्ष थे यूके सिन्हा, वो बाद में जाके एनडीटीवी में डायरेक्टर बन जाते हैं। वो एनडीटीवी जो अडानी चैनल है। क्या देश की जनता को इन चीजों पर गौर नहीं करना चाहिए कि आज की तारीख में ना खाऊंगा ना खाने दूंगा कितना बड़ा मजाक बन गया है? प्रधानमंत्री का यह कहना कि मैं भ्रष्टाचार के खिलाफ गारंटी हूं, कितना बड़ा मजाक बन गया है। यह सवाल इस देश की जनता को पूछने चाहिए, यह सवाल पत्रकारों को पूछने चाहिए। और ये जो तस्वीर, ये तस्वीर इस समाज की सोच पर एक करारा तमाचा है, जहां Manish Sisodia अपनी पत्नी को गले लगाकर रो रहे हैं। इंतजार कीजिए, आज नहीं पांच साल बाद, दस साल बाद, जब भी भाजपा सत्ता से जाएगी, इंतजार कीजिए वो वक्त कैसा आएगा। गीता में कर्म के सिद्धांत हैं। कहा भी गया है ना कि जैसे कर्म करेगा वैसे फल देगा भगवान। आप सोचिए आप किस तरह के कर्म अर्जित कर रहे हैं, क्योंकि आप तो धर्म की बात करते हैं ना, आप तो सिर्फ धर्म के नाम पर वोट लेते हैं। क्या आप गीता के कर्म के सिद्धांत समझते हैं? भाजपा से मैं पूछना चाहता हूं, बीजेपी सरकार से मैं पूछना चाहता हूं, ये सवाल हैं, इससे मुंह मत मोड़िएगा।
और जाते जाते दोस्तों, एक बार फिर क्षमा चाहूंगा, दिवाली के मौके पर एक कड़वी बात मैं आपके सामने लेकर आया, मगर यह मुद्दा मैं आपके सामने सिर्फ इसलिए लेकर आया हूं कि आप और हम दिवाली मना रहे हैं, मगर कई लोग जेल में बंद हैं, उनके साथ नाइंसाफी हुई है, ज्यादती हुई है, उन्हें दंश को झेलना पड़ रहा है। मगर आप सबके परिवार को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सब खुश रहें, यही मेरी ईश्वर से प्रार्थना है। अभिसार शर्मा को दीजिए इजाजत। नमस्कार।
स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिए। बहुत आसान है दोस्तों, इस ज्वाइन बटन को दबाइए और आपके सामने आएंगे ये तीन विकल्प, इनमें से एक चुनिए और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिए।